स्वागत और अभिनंदन। कैसे हैं आप सब? ठंड का आनंद लीजिए, क्योंकि अब अच्छी खासी ठंड का 15 दिसंबर के बाद से पिछले वर्ष भी और इस वर्ष भी 15, 16, 17 दिसंबर से ठंड का प्रकोप थोड़ा प्रभाव बढ़ा है और ऐसे में शरीर लोगों के बिल्कुल शिथिल हो जाते हैं, कमज़ोर हो जाते हैं और इससे आपके सेक्सुअल लाइफ पर भी बड़ा बुरा असर पड़ता है, क्योंकि शरीर के जो पार्ट्स हैं यदि उनमें रक्त का सर्कुलेशन, संचार ठीक से नहीं होगा तो स्त्री पुरुषों के जो यौनांग है या हार्ट है, ब्रेन है, जो भी नर्वस सिस्टम है वो ठीक से काम नहीं करेगा। क्या आप इस बात से सहमत हैं या नहीं? तो आज का जो वीडियो है उन लोगों के लिए स्पेशली है जो गर्भधारण करने के विशेष इच्छुक हैं, जो चाहते हैं कि उनके घर में भी संतति आए, उनका भी संतान होने की वजह से नाम चले संसार में। हेलो, ध्यान देना, मैं फिलोसॉफिकल बात कह रहा हूं कि मैंने उनका संतान के द्वारा नाम चले, तो क्या वो, यहां पर एक मैं कटाक्ष करूंगा हल्का सा, जो व्यक्ति अपने जीवन में कुछ नहीं करने की सामर्थ्य रखते हैं वो लोग ऐसे स्वप्न देखते हैं कि हो सकता है हम नहीं कर पाए तो हमारी औलाद कुछ बड़ा करे। तो इस तरह की कल्पनाओं को लेकर के मेरे बहन और भाइयों, बच्चे कभी पैदा मत करना। जब तुम कुछ नहीं उखाड़ पाए, तुम अपने आप को स्थापित नहीं कर पाए, तुम अपनी महत्वाकांक्षाओं को, तुम अपने लक्ष्य को प्राप्त नहीं कर पाए और बीच में एक छोटी सी कामना पैदा कर ली कि हमारे बच्चे होंगे वो ऐसा करेंगे, अगर उन्होंने ऐसा नहीं किया तो तुम्हें कितना दुख होगा, कितनी बड़ी चोट पहुंचेगी। तो इसलिए बच्चे पैदा हो, ये तो एक सांसारिक प्रक्रिया है, लेकिन उसके पीछे आप ये उनसे उम्मीदें मत जोड़ करके बच्चे पैदा करना कि हमारे बच्चे होंगे हमारा नाम चलाएंगे। अरे मैं तो कहता हूं तुम्हारे कर्म, तुम्हारी सोच, तुम्हारा पुरुषार्थ इतना महान हो, इतना स्ट्रांग हो कि तुम्हें किसी और से अपेक्षा और उम्मीदों के सहारे जीना ना पड़े कि वो ऐसा करेंगे तो हमारे लिए ऐसा होगा। ये तो बैसाखियां हैं, ये तो विकलांगता का सूचक है।
खैर, ये ज्ञान की बात हो गई, फिलॉसफी की हो गई, जीवन दर्शन की हो गई। अब चलते हैं उस दिशा में कि बच्चे पैदा करने के लिए संभोग के कुछ खास टिप्स वो क्या हो सकते हैं जिनको अप्लाई करने से आपके घर में बच्चों की किलकारियां गूंजने लगे। सबसे पहले मैं कहना चाहूँगा कि जो स्त्री पुरुष हैं अपना चेकअप कराएं, शुक्राणु बन रहे हैं कि नहीं ये पता होना चाहिए। काउंट स्पर्म काउंट क्या है, अंडाणु बन रहा है या नहीं, उसमें कितनी गति है। ऐसे शुक्राणु तो लोगों को बनते हैं, लेकिन होता क्या है, लिंग के कमजोर होने से उसका जो फिलो होता है वो टूट जाता है, या फिर वीर्य के पतले होने से भी जो पिचकारी जहाँ तक जाना चाहिए अंडे से मिलाप करने के लिए वो वहाँ तक नहीं पहुँच पा रही है। ये भी एक कारण है। पहले इनको जान लो दिक्कतें क्या हैं, समझ रहे हैं ना आप लोग। ऐसे स्त्रियों के अंडाणु बन रहे नहीं, कम बन रहे हैं कि कैसे? अगर ये सब कुछ दुरुस्त है, और बहुत सारे लोगों ने हस्त मैथुन कर करके जो है, महिलाओं ने कुछ अप्राकृतिक मैथुन कर करके लड़कियों ने अपने यूट्रस को, अपने अंडाणुओं को, लड़कों ने अपने शुक्राणुओं को, वीर्य को डिस्टर्ब कर लिया है। दूसरा ये जो ये तरह तरह के जो स्वास्थ्य के नाम पर, बीमारियों के नाम पर जो घुसाए जा रहे हैं शरीर के अंदर, है ना, जो, जो इंजेक्ट किए जा रहे हैं, जो टीकाकरण किए जा रहे हैं, उनसे भी बहुत हद तक नपुंसकता का खतरा बढ़ गया है। समझ रहे हैं ना? क्योंकि शासक परेशान हो गए हैं बढ़ती हुई जनसंख्या से। विश्व के शासकगण हैरान है, परेशान है कि जनसंख्या को कंट्रोल कैसे करें। तुम दो बच्चे के कानून को फॉलो नहीं करना चाहते, एक बच्चे के कानून को खास तौर पे इंडिया में फॉलो नहीं करना चाह रहे हो, तो फिर कुछ ऐसी चीज़ें तो इनपुट की जाएंगी तुम्हारे अंदर में, ताकि तुम नेचुरली इम्पोटेंसी को प्राप्त हो जाओ, नपुंसकता को उपलब्ध हो जाओ और फिर बच्चे पैदा करने की स्थिति में ना रहो। ठीक इसी प्रकार विश्व स्तर पर जो बहुत बहुत ये मेडिकल माफिया है, बड़े बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट हैं मेडिसिन्स के, एलोपैथिक के, वो लोग बहुत सारी बीमारियों के नाम पे इस तरह के नए नए प्रोडक्ट्स, नई नई औष-, औषधियाँ, मेडिसिन्स, नए नए इंजेक्शन, टीका लेकर के आ रहे हैं, ताकि एक पंथ दो काज हो, उनको पैसा भी मिले उसकी बिक्री में और साथ में तुम नपुंसक भी होते जाओ और धरती मैया का बोझ थोड़ा कम हो जाए। अब ये परोपकार का काम है या फिर जो है कुचक्र है, ये आपको विचार करना है इस पर। मैं कुछ नहीं कह सकता हूँ, मैंने दोनों पक्ष रख दिए। यह परोपकार भी हो सकता है क्योंकि बढ़ती हुई जनसंख्या बहुत बड़ी समस्या है संसार की। नेताजी से कह रहे रोजगार दो, रोजगार दो, और तुम धड़ धड़ बच्चे पैदा करते रहो, वो तुम्हें रोजगार दे, कहाँ से दे? जादू है क्या? नहीं। खैर, तो जिन्होंने हस्तमैथुन करके अपने लिंग के साइज को छोटा कर लिया है, इंजेक्शन तुम्हारा वहां तक पहुंच ही नहीं पा रहा है जहां तक पिचकारी मारना चाहिए, जहां बीजारोपण जहां होना चाहिए वहां तक आपकी सिरिंज पहुंच ही नहीं पा रही है योनि के अंदर। तो जब वहां तक पिचकारी पहुंच ही नहीं रही है तो फिर कैसे दोनों का मेल होगा? तो इसके लिए एक रास्ता और निकाला है कि स्त्री पुरुषों के स्पर्म लेकर के और डिंब लेकर के वो लोग पुरुषों के स्पर्म को लेकर के और स्त्री के <clears throat> अंडाणु को लेकर के फिर वो उसमें गर्भाशय में स्थापित कर रहे हैं। ये बहुत सारे भारत में या कई सारी जगहों पे ये इस तरीके के चल रहे हैं और लोगों को बच्चा पैदा हो रहे हैं इस तरह से, ऐसा देखा गया है। किंतु अब वो स्पर्म तुम्हारा ही है या किसी और आदमी का निकलवा के उन्होंने रख लिया हो सकता है। देखिए, पैसा कमाने की बात है यहाँ तो। तुम्हें बच्चा चाहिए, तुम्हारे गर्भ से बच्चा आएगा, लेकिन वो शुक्राणु दिखावा में तुम्हारा स्पर्म ले लिया, वीर्य ले लिया, और किसी और नौकर का जिसके कई स्पर्म काउंट्स अच्छे हैं उसका वीर्य ले लिया और वो उसमें डाल दिया। तुम्हें क्या पता, क्योंकि ये तो गुप्त प्रक्रिया है। जब स्त्री के अंदर वो चीज़ें इंजेक्ट की जाएंगी, प्रवेश कराए जाएंगे, तो तुम्हें थोड़े खड़ा कर रखा जाएगा कि ये देखो चिट लगा हुआ है, तुम्हारे नाम का वीर्य है, सीमन है, और यही इसको मिक्स करके इस तरह से उसमें डाल रहे हैं। तुम्हारे सामने थोड़े किया जाएगा, किसी के सामने थोड़े किया जाता है। ये तो एक गुप्त प्रयोग है। तो यहाँ पर भी इस तरह से दुविधा है, चाहे तो आप अप्लाई कर सकते हैं। दूसरा, संभोग करने की जो बात आती है, सबसे पहले आपको जांचें हो, शुक्राणुओं को अपने फिट बनाइए, अंडाणु को फिट बनाइए। हालांकि उसके लिए हमने तूफानी उस अल्ट्रा और पुरुषों के लिए तूफानी, तूफानी अल्ट्रा प्लस और सुपर तूफानी, और महिलाओं के लिए रंभा तूफानी चूर्ण आदि का निर्माण करवाया है, जो पिछले दो ढाई वर्षों से लगातार नेशनल और इंटरनेशनल लेवल पे ये जा रहा है। लोगों की बहुत तरह से सेक्सुअल जो डिसऑर्डर है उनको दूर कर रहा है, जैसे टाइमिंग है, इरेक्शन है और वीर्य का गाढ़ापन, बहुत सारी चीज़ें इत्यादि। वैसे तो 30 से 35 बीमारियों के लिए ये फिट है और इसी से रिलेटेड हमने बहुत सारे वीडियो बनाए हैं जो कि निःशुल्क हैं, फ्री हैं, आप उनका भी सेवन कर सकते हैं अपना पैसा बचाना चाहें या पैसे का अभाव है तो। लेकिन अब सेक्स कौन से समय करें, ध्यान देना, जिस समय मासिक धर्म हो। ये बहुत अच्छे वैद्य जी की बताई हुई बात है, वो मैं आपको शेयर कर रहा हूँ। जब मासिक धर्म महिलाओं को होता है, सपोज 15 तारीख से किसी को मासिक धर्म हुआ, 15 तारीख से, ओके, किसी को 20 से होता है, तो ये फॉर एग्जाम्पल 15 तारीख से हुआ और 3 दिन चला, माने 15, 16, 17 चला। किसी को 18, 19 या 20, 5 दिन भी खिंच जाता है। 5 दिन से अगर ज़्यादा होता है ना तो समझो उसमें कहीं ना कहीं जो है अनियमितता है मासिक धर्म में। तो 15 से चला तो आपको गिनती करना है 15, 16, 17, 3 दिन हुआ। 3 दिन के बाद में आप सेक्स कब करना है, सेक्स कब करना है, ये विचार का विषय है। आपको करना है जिस दिन मासिक धर्म स्टार्ट हुआ है उस दिन को काउंट करेंगे और उस दिन को लगा करके जोड़ करके आठवें, नवें, आठवें दिन से शुरू करना है, माने 15 तारीख से 8 दिन और आगे कर दीजिए या फिर नवें दिन से, और स्पेशली ये 14वें दिन तक, 16 दिन इसको माना गया है, 14वें दिन, 8वें दिन से लेकर के मासिक धर्म के जिस दिन स्टार्ट हो उस दिन से लेकर के 8वें दिन आपको सेक्स करना है और 13 अधिकतम 14 तारीख तक आपको ये सेक्स करना है, क्योंकि इस बीच गर्भ ठहरने की संभावना प्रबल हो जाती है, बढ़ जाती है। उसके पीछे का एक लॉजिक ये है कि जो अंडाणु निषेचन है, जो डिंब ग्रंथि है, वो उसको रिलीज करती है उन दिनों में स्पेशली। उसमें भी जो है 24 से 24 घंटे का ही समय ज़्यादा स्पेशली होता है गर्भाधान के लिए। अब वो उसकी परीक्षा कैसे होगी? उसकी परीक्षा ये होगी जिस दिन तुम्हारी स्त्री का, स्त्री की योनि का टेम्परेचर अट्ठानवे से ऊपर हो, 98 से ऊपर हो, उन रात में, उन दिनों में आपको सेक्स विशेष रूप से करना है, चाहे दो बार करना पड़े चाहे तीन बार करना पड़े। खाते पीते रहना कुछ वीर्यवर्धक चीज़ें, नहीं तो फिर टीबी भी बन जाएगा ज़्यादा, बच्चे पैदा करने के चक्कर में फेफड़े खराब हो जाए। समझ रहे हैं ना? अब योनि का टेम्परेचर कैसे नापें? मजे की बात यह है, एक डिजिटल थर्मामीटर आता है सौ से दो सौ रुपए के करीब। उसके आगे का जो पॉइंट होता है, जो स्टील जैसा लगा होता है, उसको इस तरह की योनि में डाल करके चेक करना चाहिए कि कितना टेम्परेचर आ रहा है। इस तरह की योनि का टेम्परेचर नापना बहुत ज़रूरी है। आपने देखा होगा कि जो जानवर, चाहे वो कुतिया हो चाहे वो भैंस हो, जब गर्भवती हो जाते हैं तो जो भैंसा या कुत्ता होते हैं उनकी योनि को सूंघ करके वो हट जाते हैं, क्योंकि वो उसकी गंध से, स्मेल से पहचान लेते हैं कि ये गर्भधारण कर चुकी है, अब ये सेक्स के योग्य नहीं है। लेकिन पुरुष तो गर्भवती औरत पे भी चढ़ बैठता है, चढ़ाई करता है, क्योंकि ये बंदर से भी ज़्यादा चंचल है मनुष्य, और ऐसे चंचल मनुष्यों को प्रकृति बंदर बनाती है। तो यह एक तरीका, आप इसको फॉलो करें और चेकअप्स वगैरह आपने सब पहले करा लें। उसके बाद में अंडाणुओं की वृद्धि के लिए कुछ औषधियाँ खाएं, शुक्राणुओं की वृद्धि के लिए आप खाएं, अपने को फिजिकली फिट करें। पहले आपको पता तो होना चाहिए क्या दिक्कत है दोनों के शरीर में। फिर इन रात्रियों में आप स्पेशली सेक्स किए और तापमान को नापने का मैंने तरीका भी बता दिया आपको आसान। ओहो, और इन दोनों जो है ज़्यादा सेक्स करने की ज़रूरत नहीं, बहुत सारे लोग लगातार लगे रहते हैं, मासिक धर्म में भी चढ़े रहते हैं, धड़ा धड़ धड़ा धड़, उससे कुछ नहीं होता है। Thank you so much. ये परोपकारी वीडियो है जो लोग गर्भ धारण करना चाहते हैं, स्त्रियां माँ बनने की इच्छुक हैं, वो लोग इस वीडियो के अनुसार फॉलो करें और जब गर्भवती हो जाए तो हमारे लिए कमेंट्स भी करें, व्हाट्सएप पे मैसेज करें। इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करना ताकि पता नहीं किस माँ बहन की गर्भ गोद भर जाए, फल जाए, फूल जाए और उसके मन को मनुष्य जीवन में कुछ खुशी मिल जाए। बाकी तो आदमी बहुत सारी चीज़ों में खुशियाँ ढूंढता है कि ज़मीन खरीद लेंगे तब खुशी मिलेगी, मैं बीएमडब्ल्यू खरीद लेंगे तो खुशी मिलेगी। ये जीव आत्मा अनेकों जन्मों से अन्य व्यक्ति और वस्तुओं में ही खुशियों को ढूंढ रहा है, जबकि ये खुशियों के स्रोत तक नहीं पहुंच पा रहा है। फिलोसफी है। ओम शांति, ओम क्रांति। वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें और अपने आप अपने मतलब के इस वीडियो का फ़ायदा उठाएं। फिलोसफी की बातें तो चलती ही रहेंगी जीवन में। ओम।